जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Hemraj और आप देख रहे हैं talk with Hemraj YouTube channel. तो दोस्तों, आपके लिए एक बड़ी खुशखबरी है, इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट यानी भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान में टेक्नीशियन के पदों की भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। दोस्तों, यदि आप केवल और केवल दसवीं पास हैं और भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान में परमानेंट जॉब पाना चाहते हैं तो आपके लिए एक बड़ा मौका है। तो दोस्तों, चलिए अब हम इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करके इसके बारे में डिटेल से जान लेते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लेते हैं और इसके बारे में डिटेल से जान लेते हैं। दोस्तों, हम इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिए हैं। जैसा कि आप यहां देख सकते हैं, ये नोटिफिकेशन 18 दिसंबर 2021 को जारी किया गया है। सबसे पहले हम इसकी इम्पोर्टेंट डेट देख लेते हैं। तो इसके फॉर्म 18 दिसंबर 2021 से भरना स्टार्ट हो गए हैं और इसके फॉर्म भरने की लास्ट डेट है 10 जनवरी 2022 और इसके फीस पेमेंट करने की लास्ट डेट है 10 जनवरी 2022। आपका यहाँ पास जो एग्ज़ाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड जो टेस्ट होगा, 25 जनवरी से लेकर 5 फरवरी के 2022 के बीच में लिया जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पास देख सकते हैं वैकेंसी टोटल 641 पद निकाले गए हैं, जिसमें जनरल के लिए दो सौ छियासी पद हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए इकसठ पद हैं, एससी के लिए तिरानवे पद हैं, एसटी के लिए अड़सठ और ओबीसी के लिए 133। कुल मिलाकर यहाँ पर 641 पद निकाले गए हैं। फिर इसके बाद आपको यहाँ पास देखने के लिए मिल जाएगा दोस्तों एसेंशियल क्वालिफिकेशन, मतलब शैक्षणिक योग्यता के बारे में। तो दोस्तों, यदि आप केवल और केवल दसवीं पास हैं तो आप इन पोस्टों के लिए आवेदन कर सकते हैं। ओके, यहाँ सिर्फ और सिर्फ दसवीं पास मांगा गया है। इसके बाद एग्ज़ाम सिटी आपको देखने के लिए मिल जाएगा, वो हम लास्ट में डिस्कस करेंगे एग्ज़ाम सिटी के बारे में। अब हम एज लिमिट के बारे में यहाँ पास देख लेते हैं। तो मिनिमम एज 18 साल रखी गई है, 10 जनवरी 2022 से गिनती की जाएगी एज की, और मैक्सिमम एज यहाँ 30 साल रखी गई है, वो भी 10 जनवरी 2022 से यहाँ पास काउंट की जाएगी। फिर इसके बाद यदि आप S C S T category से बिलोंग करते हैं तो आपको 5 साल की एज में छूट मिल जाएगी, और यदि आप ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको 3 साल की एज में छूट मिल जाएगी। फिर इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पास देखने के लिए मिल जाएगा Application fees, तो यदि आप जनरल ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपकी फ़ीस सात सौ रुपये लगेगी। एग्ज़ाम फ़ीस है और रजिस्ट्रेशन फ़ीस तीन सौ रुपये, टोटल यहाँ एक हज़ार रुपये लग रही है जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वालों की। महिला कैंडिडेट हैं यदि आप, या एससी कैटेगरी से हैं, एसटी कैटेगरी से हैं, या एक्स सर्विसमैन हैं, या P W P W D candidate हैं, तो आपकी फ़ीस यहाँ एग्ज़ाम फ़ीस एक भी रुपये नहीं लगेगी। यहाँ सिर्फ रजिस्ट्रेशन फ़ीस आपकी तीन सौ रुपये लग रही है। कुल मिलाकर यहाँ तीन सौ रुपये आपको फ़ीस देना पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पास स्टेट और सिटी देखने के लिए मिल जाएगा। एग्ज़ाम सिटी आपको देखने के लिए यहाँ पास मिल जाएगा कि किस स्टेट में और किस सिटी में आपका एग्ज़ाम है। जैसे गुजरात देख लीजिए, गुजरात आपका स्टेट है तो अहमदाबाद दिया है, आनंद दिया है, गांधीनगर दिया है, राजकोट, सूरत, वडोदरा, वडोदरा। फिर यहाँ पास गोवा का स्टेट में देख लीजिए, पणजी में दिया है आपका सेंटर, एग्जाम सेंटर। यहाँ पास आपके एग्जाम होंगे, तो ये अपना स्टेट देख लीजिएगा और अपना एग्जाम सेंटर। ओके, फिर इसके बाद आपको यहाँ पास ये पूरी लिस्ट देखने के लिए मिल जाएगा। फिर इसके बाद आपको यहाँ पास देखने के लिए मिल जाएगा एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो दसवीं पास मैं पहले ही बता चुका हूँ। और यहाँ पोस्ट टेक्नीशियन के लिए निकाली गई है, आप ध्यान में रखिएगा, टेक्नीशियन के लिए पोस्ट निकाली गई है। स्कीम अगर एग्जाम पैटर्न की अगर बात करें तो यहाँ पास जीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे 25 नंबर के, मैथ से 25 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, साइंस से भी 25 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और सोशल साइंस से भी 25 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आपको यहाँ पास समय दिया जाएगा वन एंड हाफ आवर का, मतलब आपको डेढ़ घंटे का समय दिया जाएगा। डेढ़ घंटे में आपको सौ क्वेश्चन कंप्लीट करना पड़ेगा। हर एक क्वेश्चन एक नंबर का रहेगा। मैं यहाँ पास एग्जाम पैटर्न बता दिया हूँ। फिर इसके बाद आपको यहाँ पास देखने के लिए मिल जाएगा syllabus. जीके का आप syllabus यहाँ देख सकते हैं, मैथ का, साइंस का, सोशल साइंस का। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगर मैं बताने लगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद दोस्तों ये नोटिफिकेशन ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों ये रही थोड़ी सी जानकारी। यदि आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।